नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका DC Site Engineer चैनल पे और सिविल साइट की सही जानकरिया आपके लिए लाया बाकी सब है मोहमाया तो चलो दोस्तों शुरू करते आज का वीडियो आज के वीडियो में मैं आपको पुश पुलर के बारे में बताने वाला हूँ यहाँ पे देखिए यह image आपको दिख रहा है इस प्रकार दिखता है पुश पुलर पुश पुलर का नाम में ही उसका function है दोस्तों पुश पुलर का यह function है कि wall का जो position है उसको push करना या pull करना जहाँ पे wall का position है वहाँ पे अग पुष्पुलर रहता है उसको टाइट करते हैं या वो वाल को हम लोग पुष्च करना है या पीछे धकेलना है तो हम लोग जो हमरा पुष्पुलर है उसको हम लोग लूज करके वो जो वाल है उसको हम लोग पीछे वाले साइड में धकेलते हैं इस प्रकार काम है पुष्प component जो है उसके बारे में मालूम है IC के बारे में आपको मालूम रहेगा उसे internal corner कहते है लेकिन ICLB इसे क्या कहते है ये मालूम है ICRB इसे क्या कहते है ये मालूम है वो कैसा दिखता है वो कहां पर use होता है इसके बारे में अगर आपको मालूम है अगर आपको मालूम नहीं तो आपको जरुरत है DC Site Engineer ने अभी लॉंच किये हुए All Aluminium Shutting Course जोईन करने का अगर आप इंटरेस्टेड हो तो नीचे दिये गए Mobile Number पे आप WhatsApp भी कर सकते हो या Call भी कर सकते हो तो आपको बाकी जो हमारा Course है उसके बारे में आपको जानकरी मिलेगी Course में 5 Parts है उसका हर इक Part 99 रुपीज को है दोस्तो इतना सस्ता जो Alluminium Shutting का Course अभी फिलाल मार्केट में किसी के भी पास नहीं है हम लोग आपके लिए लाए है इसमें बहुत सारी चीज़े आपको सीखने को मिलेगी अगर आपको जानकरी चाहिए तो आप नीचे देगे गए नमबर पे WhatsApp करो या Call करो दोस्तों आपको सबी Component और Drawing Reading बहुत ऐसी सारी चीज़े उसके बारे में आपको जानकरी मिलेगी तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद